दोस्तों एलएसजी और rcb के बीच में पंद्रहवां मैच लग जाएगा आईपीएल के। इस वीडियो में अपन grand league के हिसाब से कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ उस वीडियो में आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि इस वेन्यू पे कौन कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिनके रिकॉर्ड अच्छे हैं जो कि आज के मैच में अपने लिए एक्सीलेंट grand league में कैप्टन ऑप्शन रह सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों किन से कौन कौन से ऐसे प्लेयर रहेंगे जिन पर आज अपन रिस्क लेके चल सकते हैं और जिनको ड्रॉप करके अपन जीएल में अपनी टीम थोड़ी सी यूनिक बना सकते हैं, कॉम्पिटिशन से ऊपर उठ के विनिंग के ओर बढ़ सकते हैं दोस्तों। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, वीडियो में अपन बहुत सारी डिस्कस करने वाले हैं ताकि आपको grand league में अच्छी रैंक हासिल लग सके दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले दोस्तों आपको थोड़ा सा एक अपडेट दे देता हूँ कि अगर आपने अभी तक कुबेर ऐप डाउनलोड नहीं करी तो ज़रूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा शानदार ऐप है। इसमें डियो मोड आ चुका है, स्पेशली आप सेकंड इनिंग में भी आप डियो मोड खेल सकते हो और बहुत अच्छा विन कर सकते हो। एक ही प्लेयर को लेना रहता है जिसमें आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने की भी झंझट नहीं है, केवल एक प्लेयर को सिलेक्ट करके दोस्तों ईजिली आप यहाँ पर विन कर सकते हो। इस ऐप की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, फिर टेलीग्राम चैनल से आप जुड़े हुए हो तो वहाँ से भी आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन देख लो। साइड में मैंने प्लेइंग इलेवन डाल रखी है। प्लेइंग इलेवन में आपको आज चेंजेस होते हुए दिख सकते हैं। जयदेव उनादकट की जगह पे दोस्तों आवेश खान वापस से बैक कर सकते हैं, अगर बैक करेंगे तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे दोस्तों। रोमारियो सीफर्ड की जगह पे मार्क वुड आएंगे दोस्तों और ज़्यादा चांसेस है मार्क वुड आपको वापस से खेलते हुए दिखें। और अगर मार्क वुड आते हैं तो उनके क्या स्टेट्स हैं, इनको अपने को जीएल में लेना है नहीं लेना है वो अपन आगे डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर क्विंटन डिकॉक मोस्टली खेलते हुए दिखेंगे और वन डाउन पर बैटिंग करना चाहिए दोस्तों। ऐसा भी हो सकता है Quinton de Kock Kyle Mayers open करने आ जाए और केएल राहुल आ जाए वन डाउन पे दोस्तों। तो ये चीज़ें का ध्यान रखना। इसके अलावा यहाँ से बात करें दोस्तों अपन rcb की टीम की तरफ से, तो एक बड़ा अपडेट ये है कि वानिंदु हसरंगा अब अवेलेबल हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों मुझे क्या लग रहा है कि माइकल ब्रेसवेल को ही खिलाना चाहिए, क्योंकि सामने वाली टीम में लेफ्टी बहुत सारे हैं और ये राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर है, तो इनको विकेट अच्छे खासे मिल सकते हैं। और अगर वापस से यही खेलते हैं दोस्तों तो बेहतरीन कैप्टन ऑप्शन रहने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों डेविड विली पर अपन रिस्क आज लेके चलेंगे, क्यों लेके चलेंगे वो अपन आगे डिस्कस करेंगे। बाकी दोस्तों फिलहाल अपन देख लेते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में कौन कौन से प्लेयर अवेलेबल है। अनुज रावत एवरेज से पिक रहेंगे, इनको आप हटा ही दो। इसके अलावा दोस्तों दिनेश कार्तिक, निकोलस पूरन और क्विंटन डिकॉक खेलते हुए दिखेंगे। डिकॉक का दोस्तों इस हेड टू हेड और वेन्यू पे काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रिकॉर्ड है। और दोस्तों नए प्लेयर आएंगे, सिलेक्शन थोड़ा सा डाउन रहेगा, अगर रेगुलरली खेलते तो करीब करीब नब्बे परसेंट तो जाते ही डेफिनेटली, लेकिन अभी थोड़ा सा कम रहेगा, साठ सत्तर के बीच में सिलेक्टेड रहने वाले हैं जीएल के टीमों में भी दोस्तों। तो यहाँ पर ये एक्सीलेंट कैप्टन ऑप्शन रहेंगे, इनको आप grand league में ज़रूर कैप्टन ट्राई करना, क्योंकि इनके रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रहे हैं और रिसेंट फॉर्म भी बहुत ही बेहतरीन चल रहा है। यहाँ पर रिसेंटली वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट जो मैचेस खेले थे उसमें बहुत ही तेज़ी से उन्होंने एक हंड्रेड भी लगाई थी, अगर आपको ध्यान हो इंटरनेशनल मैच में तो। यहाँ पर निकोलस पूरन का भी फॉर्म काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त चल रहा है, लेकिन कॉमन पिक रहने वाले हैं दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों इनका हेड टू हेड में इतने अच्छे रिकॉर्ड नहीं रहे, आठ मैचों में केवल इक्यानवे रन बनाए हैं, वेन्यू पे जरूर एक मैच खेला है जिसमें छियालीस रन बनाए हैं, तो कॉमन पिक रहेंगे, आप इन पर रिस्क लेके चल सकते हो आज के मैच में। दिनेश कार्तिक अच्छे प्लेयर है, लेकिन दोस्तों रिसेंटली बैटिंग काफ़ी नीचे करने आ रहे हैं, साथ ही साथ अभी तक अच्छी नॉक खेली भी नहीं है और दोस्तों इतने ज़्यादा कंसिस्टेंसी के साथ रिसेंट टाइम पे स्कोर नहीं करा हुआ है। सो मेरे हिसाब से ठीक प्लेयर रहेंगे, इन पे आप इजीली रिस्क ले सकते हो। वेन्यू पे भी इनके रिकॉर्ड कोई खास नहीं है और हेड टू हेड में पचास रन बनाए दो मैच खेलते हुए। तो ओवरऑल देखोगे दोस्तों आप एक विकेट कीपर के साथ जा सकते हो जो कि है Quinton de Kock grand league में एक्सीलेंट पिक के रूप में। इसके अलावा कुछ टीमों में आप दो विकेट कीपर भी ले सकते हो जिसमें निकोलस पूरन भी अच्छे पिक रहेंगे। और यहाँ पर दोस्तों आप दिनेश कार्तिक और अनुज रावत को काफ़ी कम टीम में ट्राई करना, अनुज रावत को तो हटा ही देना, दिनेश कार्तिक को आप कुछ टीमों में ट्राई कर सकते हो, लेकिन वो थोड़ी सी रिस्की ज़्यादा हो जाएगी दोस्तों grand league point of view से भी। यहाँ पर lkn की बैटिंग ऑर्डर देख लो, बैटिंग देख लो दोस्तों, दिनेश सॉरी दीपक हुड्डा है जो कि रिसेंटली बॉलिंग तो नहीं कर रहे हैं क्योंकि इम्पैक्ट प्लेयर आने के कारण पार्ट टाइमर बॉलरों की काफ़ी ज़्यादा मतलब दूर हो चुके हैं। तो मेन मेन जो बॉलर्स रहते हैं वही बॉलिंग करते हैं, पार्ट टाइमरों के लिए अब बॉलिंग काफ़ी कम दी जा रही है दोस्तों। और बैटिंग में इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, वेन्यू पे बहुत बुरा रिकॉर्ड है, हेड टू हेड में काफ़ी ज़्यादा बुरा रिकॉर्ड है। इनको दोस्तों आप इजीली ड्रॉप कर सकते हो जीएल में, ठीक प्लेयर रहेंगे। grand league में परसेंट ऑफ सिलेक्शन काफ़ी कम है तो इसलिए कुछ टीमों में लेके चल सकते हो, बट ओवरऑल स्टेट देखोगे तो इनको अपन ईजिली ड्रॉप कर सकते हैं, फॉर्म भी कोई खास नहीं चल रहा है। आयुष बडोनी एवरेज से पिक रहते हैं दोस्तों क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहता है। अगर दोस्तों दस मैच खेलोगे आईपीएल का तो इनमें से किसी एक मैच में थोड़ा बहुत ठीक ठाक स्कोर करके जाएंगे, तो ओवरऑल इनको भी अपन इजीली ड्रॉप कर सकते हैं जीएल में भी। लोकेश राहुल का दोस्तों हेड टू हेड में काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रिकॉर्ड रहे हैं और वेन्यू पे भी बहुत बेहतरीन रिकॉर्ड है और लास्ट इसमें थोड़ा सा फॉर्म में वापस से आते हुए दिखे हैं दोस्तों, तो ये मेरे हिसाब से हाई परसेंट ऑफ सिलेक्टेड है, लेकिन कैप्टन के लिए अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं grand league point of view से, क्योंकि रिसेंटली परफॉर्मेंस देखोगे तो इतने कोई खास नहीं है और जिस तरीके से लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करते हैं उस तरीके से अभी कैप्टन नहीं बना रहे हैं, तो मेरे हिसाब से ठीक प्लेयर रहेंगे जिनको आज अपन grand league में कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। ओवरऑल lkn की बैटिंग देखोगे तो इन दो प्लेयरों को हटा दो, ये एक थोड़े से अच्छे ऑप्शन है जिनको अपन grand league में कैप्टन भी बना सकते हैं और कुछ टीमों में लेके भी चल सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखोगे rcb की बैटिंग तो यहाँ पर आपको फैफ डु प्लेसिस, विराट कोहली और सुभा सुयस प्रभु देसाई शायद खेलते हुए आपको दिख जाएं दोस्तों। सबसे पहले फैफ डु प्लेसिस की बात करूँ, एक्सीलेंट कैप्टन ऑप्शन रहने वाले हैं। क्यों दोस्तों? क्योंकि इनका वेन्यू रिकॉर्ड देख लो बहुत ज़बरदस्त है और हेड टू हेड में दो मैच खेले जिसमें से एक मैच में तो जीरो पे आउट हुए थे, लेकिन एक मैच में छियानवे रन का पारी भी खेली है इन्होंने। तो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रिकॉर्ड है इनके, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और grand league में कैप्टन भी बना सकते हैं। हाई परसेंट सिलेक्टेड प्लेयर है लेकिन अच्छे पिक रहने वाले हैं दोस्तों। इसके अलावा विराट कोहली की बात करूँ, एक और चीज़ बता दूँ, लखनऊ में क्या सॉरी rcb के होम ग्राउंड में खेला जा रहा है दोस्तों, तो बेंगलुरु को डेफिनेटली फ़ायदा यहाँ पर मिलने वाला है। तो ये अच्छे पिक रहने वाले और ये टीम भी थोड़ी सी अच्छी रहने वाली है जिसको आप फेवर में टीम बना प्लेयर्स ले सकते हो, टीम बना सकते हो। विराट कोहली काफ़ी ज़्यादा कॉमन पिक है, रिसेंटली ठीक फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन प्लेयर काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। हेड टू हेड में इतने अच्छे रिकॉर्ड नहीं है और वेन्यू पे चालीस का इनका औसत रहता है। तो एज ए नॉर्मल प्लेयर आप अपनी टीमों में लेके चल सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ज़्यादा टीमों में ट्राई मत करिएगा, एक आध दो टीम में कैप्टन बना सकते हो, बाकी ठीक रिकॉर्ड रहा है। इनके कंपेयर में दोस्तों फैफ डु प्लेसिस काफ़ी बेटर ऑप्शन रहने वाले हैं head to head venue record को ध्यान में रखते हुए। सुयश प्रभु देसाई को अगर चांस मिलता है तो अच्छे पिक हैं दोस्तों। रिसेंटली हालांकि इतनी कुछ खास अच्छी नॉक नहीं के लिए, बट ठीक प्लेयर रहेंगे। ऊपर अगर बैटिंग करने आए तो आप इनको जीएल में लेके चल सकते हो। यहाँ पर lkn के ऑलराउंडर सेक्शन देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले मार्कस स्टोइनिस का आज मुझे नहीं लगता कि मौका मिलेगा। इनके रिकॉर्ड भी ठीक है, खेले तो आप ट्राई कर सकते हो जीएल में कुछ टीमों में, बाकी इतने कोई खास नहीं रहने वाले हैं। कृणाल पंड्या पे आप रिस्क लेके चलना, ड्रॉप करना, क्योंकि सतहत्तर परसेंट सिलेक्शन हो चुका है। हेड टू हेड वेन्यू दोनों में रिकॉर्ड कोई खास है नहीं दोस्तों, और ये एक आध मैच में चलने वाले प्लेयर्स टाइप के हैं दोस्तों, ठीक है। तो आज इन पे आप रिस्क ले सकते हो। परसेंट सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई है। Grand league point of view से मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इतने ज़्यादा विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर नहीं है दोस्तों। इस वेन्यू पे भी पेसर्स को थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज मिलता है कंपेयर टू स्पिनर, तो आप इजीली आज इनको ड्रॉप कर सकते हो। काइल मेयर्स पे आज रिस्क लीजिएगा ड्रॉप करने की, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से अच्छी अच्छी पारियाँ खेल रहे हैं। और दोस्तों grand league point of view से पिचासी परसेंट सिलेक्शन है, तो मेरे हिसाब से इतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। जीएल में आप इन पे भी रिस्क लेके चल सकते हो। कृष्णप्पा गौतम एवरेज से प्लेयर रहते हैं, बॉलिंग काफ़ी कम मिलती है, बैटिंग काफ़ी नीचे करने आते हैं, तो इजीली अपन जीएल में भी इनको ड्रॉप कर सकते हैं। कुछ टीमों में आप लेके जरूर चल सकते हो, लेकिन ओवरऑल दोस्तों एवरेज सी परफॉर्मेंस इनकी रहती है। सीफर्ट भी एक ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे, लास्ट में बॉलिंग करने भी नहीं आए थे दोस्तों, और बैटिंग में अच्छे फॉर्म में है, तो आप इनको कुछ टीमों में लेके चल सकते हो अगर मौका मिलता है तो। बट हाई चांसेस है कि मार्क वुड खेलेंगे तो ये आपको शायद ही खेलते हुए दिखे। ओवरऑल lkn के दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में मुझे कोई भी इतना अच्छा पिक नहीं लगा जिसको अपन grand league में ट्राई कर सकते हैं या फिर ज़्यादा टीमों में लेके चल सकते हैं। यहाँ पर काइल मेयर्स को ज़रूर आप लेके चल सकते हो अगर खेलते हैं दोस्तों, क्योंकि फॉर्म काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त चल रहा है। कैप्टन वाइस कैप्टन एक आध टीम में ज़रूर ट्राई करके चलिएगा दोस्तों। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें rcb की दोस्तों, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रहने वाला है, स्पेशली माइकल ब्रेसवेल दोस्तों। सामने वाली टीम में काफ़ी सारे लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है, तो अगर ये खेलते हैं इनको टीम वापस से इनको टीम मौका देती है, वानिंदु हसरंगा को नहीं देती, या फिर किसी दूसरे जगह पे दूसरे प्लेयर की जगह पे दोनों के दोनों आ जाते हैं, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं दोस्तों। यहाँ पर स्पेशली माइकल ब्रेसवेल की बात करें, बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा इनका अच्छा रहा है सीरीज़ में, साथ ही साथ दोस्तों बॉलिंग में अच्छा योगदान दे सकते हो, तो मेरे हिसाब से एक एक्सीलेंट पिक है जिनको आज आप कैप्टन ग्रुप में ट्राई कर सकते हो। ग्लेन मैक्सवेल की बात करूँ, अच्छे पिक रहने वाले हैं, बॉलिंग काफ़ी ज़्यादा कम ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों बैटिंग में ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है। हालांकि इस वेन्यू पे इतना रिकॉर्ड नहीं है, हेड पे भी कोई खास करा नहीं है, बट ओवरऑल दोस्तों ठीक प्लेयर रहेंगे, इनको आप अपनी टीमों में जीएल में लेके चल सकते हो। सेवा जयमा दोस्तों एवरेज की परफॉर्मेंस देख के जाते हैं, बॉलिंग भी काफ़ी कम कर रहे हैं, सो ये इतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। वानिंदु हसरंगा का रिसेंटली फॉर्म इतना अच्छा नहीं चल रहा है, बट वापस से नए प्लेयर आ रहे हैं दोस्तों, और न्यू प्लेयर जो भी आता है उसको मैं आपको हर बार बोलता हूँ ट्राई कर जरूर करा करो। grand league खेल रहे हो तो कैप्टन बना ही दिया करो सीधे सीधे।
आज आपने देखा ही होगा मयंक मार्कंडे की परफॉर्मेंस क्या रही थी। मेरी इच्छा तो बहुत थी दोस्तों मयंक मार्कंडे को लेने की, लेकिन मैंने ज़्यादा रिस्क नहीं ली, सेफ प्लेयरों के साथ गया। अगर मयंक मार्कंडे को रख लेते तो सीधे सीधे अपनी क्लीन स्वीप हो जाती दोस्तों, ठीक है। बट फिलहाल सेफ गया और वही मेरी थोड़ी सी गलती हो गई थी। तो इसीलिए दोस्तों नए प्लेयर है अगर आते हैं तो आप कुछ टीमों में कैप्टन ज़रूर ट्राई करना, बट रिसेंट फॉर्म को ध्यान में रखते हुए plus head to head record को ध्यान में रखते हुए और वेन्यू पे भी नहीं खेले तो उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप जीएल टीमों में इन पर रिस्क ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि ये आएंगे दोस्तों तो मैक्सिमम लोग इनको कैप्टन सीधे सीधे बनाने वाले हैं और बहुत से लोगों की टीम में आपको ये दिख जाएंगे। तो जीएल पे रिस्क लीजिएगा। ओवरऑल मुझे एक प्लेयर काफ़ी ज़्यादा बेहतर लग रहा है, माइकल ब्रेसवेल, जिसको आज आप अपनी टीम में लेके चल सकते हो। बाकी प्लेयरों पे आप grand league में रिस्क ले सकते हो, उनको ड्रॉप कर सकते हो। Lkn के बॉलिंग सेक्शन देख लो, यहाँ पर आवेश खान दोस्तों बैक करेंगे तो अच्छे रिकॉर्ड हैं, इस वेन्यू पे कमाल कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन कैप्टन ऑप्शन ये रहने वाले हैं। तो इनको आप जीएल में ज़रूर कैप्टन ट्राई करना। यहाँ पर दोस्तों रवि बिश्नोई काफ़ी ज़्यादा high percent of selected player है ये, और इस वेन्यू पे भी रिकॉर्ड नहीं है इनके, लेकिन हेड टू हेड में ठीक ठाक ही रिकॉर्ड रहे। तो ओवरऑल दोस्तों ईजिली आप इनको ड्रॉप कर सकते हो जीएल की टीमों में। मार्क वुड अगर बैक करेंगे इस वेन्यू पे इनको काफ़ी ज़्यादा अच्छी मदद मिलने वाली है, तो ये एक एक्सीलेंट पिक रहेंगे जिनको आप कैप्टनसी के रूप में ट्राई कर सकते हो। ये दोनों प्लेयर नए रहेंगे, वापस से आएंगे, बैक करेंगे, तो इनसे आप बहुत बेहतरीन उम्मीद लगा सकते हो कैप्टनसी के लिए दोस्तों। तो grand league में काफ़ी अच्छे कैप्टन पिक हैं ये। इसके अलावा यश ठाकुर दोस्तों ठीक प्लेयर है, रिकॉर्ड इनका रिसेंटली अच्छे रहे, लेकिन परफॉर्मेंस इस आईपीएल में दे नहीं पाए। तो ओवरऑल अच्छे पिक रहेंगे, जीएल में आप इनको लेके चल सकते हो और रिस्क इन पे भी ले सकते हो, कुछ टीमों में कैप भी ट्राई कर सकते हो। हालांकि कैप लायक प्लेयर तो नहीं है, लेकिन बना सकते हो, फॉर्म इनका अच्छा चल रहा है रिसेंटली। उनादकट एक ठीक ठाक एवरेज से प्लेयर रहते हैं जो कि दोस्तों विकेट ज़्यादा नहीं लेके जा पाते हैं, बट रिसेंटली इन्होंने डोमेस्टिक मैचेस में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, विकेट काफ़ी सारे इनको मिले हैं। सो इन पर आप grand league में रिस्क लेके चल सकते हो, वो ठीक प्लेयर ये रहने वाले हैं दोस्तों। यहाँ पर ओवरऑल देखोगे तो ये दो तो ऐसे प्लेयर है जिनको आप कैप्टन सीधे सीधे बनाना अगर आते हैं तो रवि बिश्नोई पे आप रिस्क ले सकते हो, यश ठाकुर को आप ले सकते हो अपनी टीमों में, और जयदेव उनादकट को भी अपनी कुछ टीमों में ट्राई कर सकते हो, अच्छे फॉर्म से चल रहे हैं दोस्तों। अमित मिश्रा एक अच्छे प्लेयर है, परसेंट ऑफ सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा कम है, वेन्यू पे रिकॉर्ड बहुत बुरे हैं, हेड टू हेड में कोई खास परफॉर्मेंस रही नहीं है। नए प्लेयर थे, बैक करा तो नए प्लेयर आए थे दोस्तों पिछले मैच में तो दो विकेट निकाल गए थे, लेकिन अब मुझे इतनी ज़्यादा इनसे उम्मीद नहीं है, ठीक प्लेयर रहेंगे, अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो, वरना ईजिली ड्रॉप कर सकते हो उनको। Rcb का बॉलिंग सेक्शन देख लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करो, शेयर भी कर दो अपने दोस्तों में, ताकि उनको भी इस तरीके के जीएल वीडियो मिल सके और वो भी grand league में कुछ अच्छा बड़ा कर सकें दोस्तों। हर्षल पटेल की सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों। हर्षल पटेल के रिकॉर्ड देख लो, दो मैचों में तीन विकेट है और वेन्यू पे भी ठीक रिकॉर्ड रहेंगे दोस्तों। ओवरऑल मेरे हिसाब से अच्छे पिक हैं क्योंकि अभी तक कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए तो काफ़ी कम परसेंट लोगों ने लिया हुआ है, लेकिन grand league point of view से बहुत ही अच्छे पिक है दोस्तों, क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करते हैं, डेथ स्पेशलिस्ट है, विकेट लेके जा सकते हैं और कभी भी अपने को grand league विन करवा सकते हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट रहेंगे। मोहम्मद सिराज का रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रहा है, इस सीरीज़ में ज़रूर इतना कुछ खास कर नहीं पाए, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, डेथ बॉलर है ये भी, और विकेट इनको भी मिल सकता है। तो ये दोनों डेथ बॉलरों को आपको ज़रूर कैप्टन वाइस कैप्टन ग्रुप में ट्राई करना है grand league की टीमों में। डेविड विली दोस्तों ज़रूर रिस्क लेना, ड्रॉप करना, क्योंकि लास्ट मैच में आए थे तब उनके रिकॉर्ड अच्छे थे, मैंने आपको वेन्यू में बताया था, एक मैच में तीन विकेट थे पिछले जो वेन्यू खेली थी, लेकिन अभी इतने अच्छे रिकॉर्ड इनके नहीं है। और दोस्तों एक मैच ऑलरेडी खेल चुके हैं, पिछले मैच में नए आए थे तो इन्होंने तीन विकेट दो विकेट निकाले प्लस एक विकेट डाला, लेकिन अब मुझे इनसे ज़्यादा उम्मीद नहीं है। आप इनको ईजिली grand league में ड्रॉप कर सकते हो। परसेंट सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई हो चुका है कंपेयर टू दोस्तों मोहम्मद सिराज और हर्षल पटेल, तो ईजिली ड्रॉप करने वाले प्लेयर है, grand league में ज़रूर रिस्क इन पे लेके चलिएगा। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अपन करण शर्मा का रिकॉर्ड देख लो, वेन्यू पे काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, बीस परसेंट सिलेक्टेड है दोस्तों, कैप्टन के लिए एक्सीलेंट ऑप्शन ये रहने वाले हैं। इसके अलावा आकाशदीप दोस्तों ठीक प्लेयर रहेंगे, प्लेयर अच्छे हैं, फॉर्म इनका काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है, लेकिन दोस्तों अभी तक इतने कुछ खास पारी नहीं दे पाए हैं और हो सकता है कि आ, मतलब अभी तक इतना कुछ खास कर नहीं पाए, तो हो सकता है दोस्तों इनको ज़्यादा बॉलिंग का ओवर भी ना दे पाए, ना मिले दोस्तों, तो इसलिए कुछ टीमों में जेल में लेके चल सकते हो, बट ओवरऑल ठीक प्लेयर ये रहने वाले हैं। ओवरऑल यहाँ पर दोस्तों अपने को दो चीज़ तीन चीज़ अच्छे प्लेयर लगे हैं, जैसे कि डेविड विली को तो रिस्क लीजिएगा ड्रॉप करने की। इसके अलावा ये तीन प्लेयर मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लग रहे हैं जो कि grand league में बहुत ही अच्छा कर सकते हैं आज के मैच में, तो इन तीनों प्लेयरों पर आप रिस्क लीजिएगा, कैप्टन ज़रूर ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों वाइन पैनल को इंक्लूड किया गया है और ये अगर खेलते हैं तो बेहतरीन कैप्टन ऑप्शन रहने वाले हैं, बट खेलने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा कम है। टेलीग्राम से अगर नहीं जुड़े हुए हो तो फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। फिलहाल मैं आपको एक दोस्तों डेमो टीम बता रहा हूँ जिसको आप grand league में ट्राई कर सकते हो और आ, मतलब जीएल में ज़रूर ट्राई कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पर क्विंटन डिको काफ़ी अच्छे प्लेयर है, निकोलस पूरन भी अच्छे फॉर्म में है, तो मैं इन दोनों के साथ जा रहा हूँ। इन दोनों को मैंने एक्स सॉरी क्विंटन डिको को स्पेशली एक्सीलेंट पिक बताया है क्योंकि रिसेंटली रिकॉर्ड अच्छे हैं, परफॉर्मेंस बेहतरीन चल रही है और हेड टू हेड वेन्यू दोनों में परफॉर्मेंस अच्छी है दोस्तों। विराट कोहली लेके चलूँगा मैं, लोकेश राहुल, फाफ डु प्लेसिस, इन पर रिस्क नहीं ले रहा हूँ, अच्छे फॉर्म में है, इंपॉर्टेंट है, रिकॉर्ड भी काफ़ी ज़बरदस्त है, तो ये तीनों को मैं अपनी grand league की टीम में लेके चलूँगा। ये जेल की टीम है, ध्यान रखिएगा, और ड्रीम इलेवन के हिसाब से बना रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं ऑलराउंडर वगैरह कितने भी पिक कर सकता हूँ। मैक्सवेल पे डेफिनेटली रिस्क लूंगा, अगर वानिंदु हसरंगा खेलते भी हैं तो इन पर रिस्क लेके चलूंगा। स्टोइनिस कोई खास नहीं है, माइकल ब्रेसवेल काफ़ी इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है आज के मैच में। क्रुणाल पांड्या पर रिस्क लूंगा दोस्तों, छिहत्तर परसेंट सिलेक्शन है। काइल मेयर्स पे आज मैं रिस्क लेके चलूंगा। इसके अलावा दोस्तों बाकी कोई खास ऑप्शन नहीं दिख रहा है अवेलेबल यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर अपन आते हैं बॉलिंग सेक्शन पे, हर्षल पटेल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, आवेश खान इंपॉर्टेंट रहेंगे, मार्क वुड इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पर दोस्तों मोहम्मद सिराज को मैं अपनी टीम में लेके चलूँगा और यहाँ पर मैं लेके चलूँगा करण शर्मा को अपनी टीम में। अब यहाँ पर अपन ने रिस्क किस किस पे लिए दोस्तों, एक तो रवि बिश्नोई पे रिस्क लिया, चौहत्तर परसेंट सिलेक्टेड है, जयदेव उनादकट कोई खास नहीं है। डेविड विली पर अपन ने रिस्क ली है, इनकी जगह पर दोस्तों दो डिफरेंशियल प्लेयर पिक करें, एक आवेश खान हुए और एक हुए मोहम्मद सिराज। इसके अलावा करण शर्मा काफ़ी अपने यूनिक प्लेयर रहने वाले हैं आज के मैच में, रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है इस वेन्यू पे और मेरे हिसाब से अच्छे परफॉर्मेंस दे सकते हैं, तो मैं इनको भी अपनी टीम में लेके चलूँगा। तो ओवरऑल दोस्तों जो जो प्लेयर मैंने आपको बताए थे उन्हीं प्लेयरों को लेके एक टीम बनाई है। कैप्टन की बात करूँ, कैप्टन के लिए दोस्तों सबसे बेहतरीन मुझे जो ऑप्शन दिख रहा है वो क्विंटन डिकॉक और यहाँ पर फैफ डु प्लेसिस। इन दोनों के रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रहे, तो इन दोनों को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करूँगा। आप चाहो तो सेम टीम में दोस्तों बॉलर्स को भी कैप्टन वाइस कैप्टन प्रीफर कर सकते हो। मार्क वुड काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों आवेश खान, सिराज, हर्षल पटेल भी अच्छी चॉइसेस में अवेलेबल रहेंगे। फिलहाल दोस्तों डिकॉक को बना रहा हूँ कैप्टन, वाइस कैप्टन बना रहा हूँ फैफ डु प्लेसिस को। केएल राहुल का भी रिकॉर्ड अच्छा है, तो इसी टीम में आप प्लेयर्सों को रोटेट कर सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन भी चेंजेस कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना ताकि दोस्तों वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ सुन लो दोस्तों जो मैं बता रहा हूँ, अभी आज से विंसी प्रीमियर लीग के मैचेस स्टार्ट होना है, टी टेन के मैचेस हैं। हो सका तो मैं इन वीडियो इन मैचेस को भी कवर करूँगा, पूरी सीरीज़ कवर करने की कोशिश करूँगा और फुल डिटेल के साथ आपको एक एक प्लेयर के रिकॉर्ड बताने वाला हूँ। साथ ही साथ पिछले साल के कुछ जो टूर्नामेंट हुए उनके भी स्टेट्स आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं विंसी प्रीमियर लीग के, वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलते हो तो। अगर बेल आइकन प्रेस नहीं करोगे तो आपको वीडियो को पता ही नहीं पड़ेगा कि वीडियो अपलोड हो गए हैं। और दोस्तों कई बार मैं लिंक भी नहीं देता हूं टेलीग्राम चैनल पे, तो अगर आपको पता नहीं पड़ेगा तो आप वीडियो को एक्सेस नहीं कर पाओगे और इस तरीके के जो डोमेस्टिक मैचेस हैं उनको मिस कर दोगे, उनमें grand league लगने के हाई चांसेस रहते हैं, वो सब कुछ आप मिस कर दोगे। दोस्तों मैं आपको क्लियरली अभी बता रहा हूँ मैं क्या करने वाला हूँ विंसी प्रीमियर लीग में। दोस्तों विंसी प्रीमियर लीग में मेरी दो आईडी है ड्रीम इलेवन की, चालीस टीमों के साथ खेलने वाला हूँ। grand league में इनिशियल के मैचेस में बहुत हाई चांसेस रहता है कि विन कर सके। यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दूँ, सुनील एम्ब्रिस करके जो प्लेयर है, बेहतरीन प्लेयर है, ऑलराउंडर है, बावन परसेंट लोगों ने अभी फिलहाल उनको कैप्टन बना रखा है। अगर ऐसे प्लेयर फ्लॉप हो जाते हैं या फिर कोई डोमेस्टिक प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस दे जाता है दोस्तों, जिसका परसेंट सिलेक्शन दस परसेंट से भी कम है, तो grand league लगने के बहुत ज़्यादा हाई चांसेस हो जाते हैं। तो वो वीडियो बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, grand league के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा। और इसके लिए आप लोगों को ज़रूरी है कि दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना नोटिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो ये कुछ काम है जो आपको ज़रूर करने हैं अगर आपको grand league में कुछ अच्छा बड़ा करना है तो दोस्तों।